Welcome to all Naveen Dahiya YouTube channel. आज हम डिस्कस करेंगे माध्यमिक शिक्षा आयोग की सिफारिशें और उनकी शिक्षा नीति क्या क्या थी, सुझाव क्या क्या पेश किए थे शिक्षा आयोग ने, माध्यमिक शिक्षा आयोग ने, ठीक है। इसको मुदलियार शिक्षा आयोग भी कहा जाता है और मुदलियार शिक्षा आयोग इसको क्यों कहा जाता है ये भी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। कंटेम्प्रेरी इंडियन एजुकेशन की सेकंड यूनिट आज से मैं स्टार्ट कर रही हूँ और जैसे जैसे नेक्स्ट आपके सिफारिशें हैं जो नीति आयोग बनाए गए हैं आपकी सेकंड यूनिट में जितने भी नीति आयोग हैं वो हम कंटिन्यू डिस्कस करेंगे सीरीज वाइज, ठीक है। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं मुदलियार शिक्षा आयोग। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं मुदलियार शिक्षा आयोग क्या है। मुदलियार आयोग माध्यमिक शिक्षा के ढांचे में सुधार लाने के लिए गठित किया गया था। तो क्यों किया गया था? जो माध्यमिक शिक्षा थी, जो शुरुआत से माध्यमिक शिक्षा चली हुई थी, उसको उसमें सुधार लाने के लिए इस आयोग का गठन किया गया था, मुदलियार शिक्षा आयोग का, ठीक है। भारत सरकार ने 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन को डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदलियार की अध्यक्षता में माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की थी और इन्हीं के नाम पर मुदलियार कमीशन भी इसका नाम रखा गया था। तो जो इसके अध्यक्ष थे 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन में जो अध्यक्ष थे डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदलियार, इन्हीं के नाम पर इसका नाम मुदलियार शिक्षा आयोग पड़ा है, ठीक है। आयोग ने पाठ्यक्रम की विविधता, पाठ्यक्रम में विविधता लाने, एक मध्यवर्ती स्तर जोड़ने, त्रिस्तरीय स्नातक पाठ्यक्रम शुरू करने के सिफारिशें की थी और कैसे कैसे सिफारिशें की थी, क्या क्या चेंजेस लेने, क्या क्या चेंजेस लाने की बात इन्होंने की है आयोग ने, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। आगे डिस्कस करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि माध्यमिक शिक्षा आयोग आया कब, कब इसकी नींव पड़ी या फिर कब कब इसमें क्या क्या चेंजेस किए गए और पहले क्या था माध्यमिक शिक्षा आयोग में, क्या क्या शिक्षा, किस तरह की शिक्षा प्रोवाइड की जाती थी, किसमें चेंज करने की आवश्यकता पड़ गई और मुदलियार शिक्षा आयोग का गठन किया गया, ठीक है। तो जो पहले हमारी शिक्षा थी वैदिक काल में, शिक्षा प्रणाली दो स्तर की मानी जाती थी, प्राथमिक स्तर और उच्च स्तर, ठीक है। दो ही स्तर थे, प्राथमिक प्राथमिक और उच्च स्तर, ठीक है। और जो इसकी नींव पड़ी थी यूरोपीय मिशनरियों ने इसकी नींव डाली थी माध्यमिक शिक्षा की, ठीक है। अठारहवीं शताब्दी में आए थे और अठारहवीं शताब्दी के अंत तक देश के बहुत सारे भागों में माध्यमिक शिक्षा फैल चुकी थी। बहुत सारे स्कूल थे जो भारत में फैल चुके थे। हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस भी किया था कि पुर्तगाली आए थे, डेन मिशनरी आए थे, अफ्रीकी आए थे, अंग्रेज भी आए थे भारत में और उन्होंने अपनी शिक्षा नीति भारत में लागू की थी। अलग-अलग तरह से बहुत सारी अपनी तरह से अपनी जो संस्कृति है उनको भारत में लागू करने या फिर थोपने के उन्होंने प्रयास किए थे, ठीक है। तो माध्यमिक शिक्षा किसकी देन मानी जाती है? यूरोपीय मिशनरियों की मानी जाती है। उन्होंने ही माध्यमिक शिक्षा की नींव भारत में रखी थी, ठीक है। और जब भारत जब आज़ाद हुआ, भारत आज़ाद होने के बाद दूसरा आयोग माना जाता है मुदलियार शिक्षा आयोग। लेकिन माध्यमिक शिक्षा को लेकर पहला आयोग था, लेकिन हमारी आज़ादी के बाद ये दूसरा आयोग गठित किया गया था, लेकिन माध्यमिक शिक्षा को लेकर ये पहला आयोग था, ठीक है।
और अठारह में माध्यमिक शिक्षा के विषय में हंटर आयोग का गठन किया गया था। याद रखिएगा, अठारह में माध्यमिक शिक्षा के विषय में हंटर आयोग का गठन किया गया था, जिसमें माध्यमिक शिक्षा में सुधार लाने के लिए सुझाव दिए गए थे। और उसके बाद 1919 में सैल्डर शिक्षा आयोग का गठन किया गया था। इनका भी काम यही था, माध्यमिक शिक्षा में चेंजेस लेकर आना। जो मिशनरी हमारे देश में माध्यमिक शिक्षा लागू कर कर गए थे, उसमें चेंजेस करते करते अठारह में चेंज आए 1919 में चेंज आए। उसके बाद जाकिर हुसैन समिति ने भी माध्यमिक स्तर पर एक बुनियादी शिक्षा बनाने की, एक बुनियादी शिक्षा देने की एक योजना प्रस्तुत की। इसको बेसिक एजुकेशन कहा जाता है कि माध्यमिक माध्यमिक स्तर पर बच्चों को बेसिक एजुकेशन प्रोवाइड की जाए, ओके। और सबसे पहले आचार्य नरेंद्र देव शिक्षा समिति उन्नीस सौ उनतालीस में इसको लागू कर दिया गया था, किसको? बेसिक एजुकेशन को, ठीक है। और इसके बाद इलाहाबाद में अध्ययन के प्रशिक्षण महाविद्यालय की स्थापना हुई और उन्नीस सौ उनचास में सार्जेंट ने शिक्षा योजना की जो व्यापक योजना है वो प्रस्तुत की। तो उन्नीस सौ उनचास में सार्जेंट ने शिक्षा योजना प्रस्तुत की थी और उसी के, उसी को आगे बढ़ाने के लिए भारतीय शिक्षा सलाहकार डॉक्टर तारा चंद ने अपना योगदान दिया था, ओके। तो उन्नीस सौ उनचास में जो सार्जेंट ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी माध्यमिक शिक्षा को लेकर, उनके भारतीय सलाहकार डॉक्टर ताराचंद थे और डॉक्टर ताराचंद ने एक आयोग बनाया था विशेषज्ञों का, जो शिक्षा विशेषज्ञ थे उनका एक आयोग बनाया गया था। क्यों? माध्यमिक शिक्षा में चेंजेस लेकर आने के लिए, ओके। और उन्नीस सौ इक्यावन में शिक्षा सलाहकार बोर्ड ने इसको फिर से दोहराया। उन्नीस सौ इक्यावन में फिर से इसको दोहराया गया और भारत ने, भारत सरकार ने 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन को मद्रास विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन कर दिया गया और इन्हीं के नाम पर मुदालियर शिक्षा आयोग भी इसको कहा जाता है। तो आपको क्रम समझ में आ गया कि कहाँ से जो माध्यमिक शिक्षा है वो आई और क्या-क्या चेंजेस कब कब आए। अठारह सौ बयासी में आए, उन्नीस सौ उन्नीस में आए, उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ उनचास और उन्नीस सौ इक्यावन में एक कमेटी बनाई गई, एक दोबारा से इस पर विचार विमर्श करने का जिम्मा सौंपा गया। और उसके बाद जब हम आज़ाद हो गए थे, दूसरी बैठक थी माध्यमिक शिक्षा, सॉरी पहली बैठक थी माध्यमिक शिक्षा को लेकर और मुदालियर शिक्षा आयोग में जो अध्यक्ष थे वो थे लक्ष्मण स्वामी मुदालियर, ठीक है। तो ये इसका कुछ बेसिक सा कॉन्सेप्ट है जो आपको पता होना चाहिए कि माध्यमिक शिक्षा कब से आई, क्यों आई। अब देखते हैं मुदालियर शिक्षा आयोग के उद्देश्य क्या थे।
जो मुदलियार शिक्षा आयोग बनाया गया था, उनके उद्देश्य थे भारत में तत्कालीन माध्यमिक शिक्षा की स्थिति का अध्ययन कर उसके संद, उसके संबंध में सुझाव देना। मतलब जो पहले से माध्यमिक शिक्षा चली आ रही है, उसका ओवरऑल रिव्यू करे, उसको समझे कि क्या-क्या शिक्षा नीति अब तक चली हुई है और उनका अध्ययन करके उसके संबंध में अपने विचार प्रस्तुत करे, ठीक है। आदर्श नागरिक तैयार करना, अपनी जो शिक्षा नीति ये लेकर आए हैं, मतलब जो चेंजेस ये करेंगे माध्यमिक शिक्षा शिक्षा में, उसके अकॉर्डिंग एक अच्छे आदर्श नागरिक ये तैयार करें, ये इनका मुख्य उद्देश्य था। मानवीय गुणों का विकास भी करना इनका मुख्य उद्देश्य था। उसके बाद हम देखेंगे डॉक्टर ए एन बासु को इस आयोग का सचिव नियुक्त किया गया था। किसको? जो मुदलियार आयोग है, अध्यक्ष थे लक्ष्मण स्वामी मुदालियर और सचिव किसको नियुक्त किया गया था? डॉक्टर ए एन बासु को। आयोग के कुछ सदस्य ऐसे भी थे जो देश के विभिन्न भागों में घूमते थे, स्कूलों में जाते थे, ये देखते थे कि माध्यमिक शिक्षा जो चली हुई है उसका क्या स्ट्रक्चर है, कैसे माध्यमिक शिक्षा के अकॉर्डिंग बच्चों को शिक्षा प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो विभिन्न राज्यों की सरकारों ने भी इस आयोग का पूरा साथ दिया। आयोग ने देश की माध्यमिक शिक्षा की समस्याओं पर अध्ययन किया और 29 अगस्त उन्नीस सौ तिरपन को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी, ठीक है। तो अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की थी? 29 अगस्त उन्नीस सौ तिरपन को। ये आयोग बना था 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन को और अपनी जो रिपोर्ट इन्होंने घूम घूम कर दूसरे स्कूलों में, दूसरे राज्यों में जाकर ये देखा कि माध्यमिक शिक्षा कैसे प्रोवाइड की जा रही है, बच्चों को क्या-क्या ऐसी फैसिलिटीज़ हैं जो बच्चों को दी जा रही हैं, मतलब सब कुछ ओवरऑल इन्होंने शिक्षा में देखा, क्या कैसे बच्चे को पढ़ाया जाता है, कैसे टीचर हैं, क्या व्यवस्था की गई है और कैसे बच्चों का मूल्यांकन होता है। अपनी रिपोर्ट तैयार की और अपनी रिपोर्ट इन्होंने फिर जो अपनी जो रिपोर्ट है इन्होंने कब प्रस्तुत की? 29 अगस्त उन्नीस सौ तिरपन को। इसलिए इस आयोग को इसलिए कहा जाता है मुदलियार शिक्षा आयोग उन्नीस सौ तिरपन, सॉरी उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ तिरपन। तो ये इनका काल था। उन्नीस सौ बावन में इनका आयोग गठित हो गया, उसके बाद इन्होंने अपना काम शुरू कर दिया और उन्नीस सौ तिरपन तक इनकी रिपोर्ट तैयार होकर इन्होंने प्रस्तुत कर दी थी। अब इन्होंने देखा कि जो इन्होंने प्रस्तुत की है रिपोर्ट, तो इनकी रिपोर्ट में क्या-क्या है, इनकी रिपोर्ट में जो माध्यमिक शिक्षा थी उसमें क्या-क्या कमियां थी वो देखेंगे इसमें। तो जो इन्होंने बताया कि जो दोष हैं, जो कमियां हैं माध्यमिक शिक्षा की, जो चली आ रही थी, जो प्रचलित अभी तक चली आ रही थी माध्यमिक शिक्षा, उसमें क्या-क्या कमियां ही कमियां थी वो रिपोर्ट में देखेंगे। इनकी शिक्षा पद्धति पुस्तकों पर आधारित थी। इनका कहना है कि जो बच्चों को पढ़ाया जाता है वो बस पुस्तकों का रटवाया गया ज्ञान है, पुस्तकों द्वारा ही बच्चों को रटवाया जाता है। बेसिक नॉलेज कुछ नहीं दी जाती, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं कराया जाता, जो बुक में लिखा गया है सिर्फ वही बच्चों को पढ़ाया जाता है। मतलब ये लगा लीजिए बुक तक ही सीमित है बच्चों का ज्ञान, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि जो शिक्षा पद्धति है वो सिर्फ पुस्तकों पर ही आधारित है। उसके बाद शिक्षकों और विद्यार्थियों के साथ संबंध या फिर अंतर्क्रिया नहीं होती। ना तो स्टूडेंट्स अपने टीचर से कुछ क्वेश्चंस करते हैं, अगर उनको समझ में नहीं आता है तो कुछ भी बच्चों, जो बच्चे होते हैं वो टीचर से कुछ भी नहीं पूछते हैं। तो जो टीचर और एक स्टूडेंट का संबंध होता है क्लास में, जो एक फ्रेंडली बिहेवियर होता है, ऐसा कुछ भी इन्होंने नहीं देखा था, ठीक है। उसके बाद इन्होंने कहा कि मूल्यांकन करना कठिन है। जो बच्चों को फैसिलिटीज़ दी जाती हैं, जो बच्चों बच्चों को पढ़ाया जाता है, उसके आधार पर बच्चों का मूल्यांकन करना बहुत ज़्यादा कठिन है, क्योंकि जो बच्चों को पढ़ाया जाता है वो सिर्फ किताबी ज्ञान है, किताबी ज्ञान बच्चों को दिया जाता है और किताबी ज्ञान के अकॉर्डिंग ही बच्चों की परीक्षाएँ ली जाती हैं और ओवरऑल उनका कुछ भी मूल्यांकन नहीं किया जाता। बच्चों ने कैसा बिहेव किया है क्लास में, कैसे वो असाइनमेंट कर रहे हैं या फिर कैसे टेस्ट दे रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो मूल्यांकन करना बच्चों का कठिन हो गया था, इनका मानना है। और उसके बाद है कि एक पक्षीय शिक्षा ही बच्चों को प्रोवाइड की जाती है। मतलब एक ब, एक तरफ से ये लगा लीजिए जो टीचर ने पढ़ा दिया सिर्फ वही बच्चों को मानना है और जो बुक में लिखा है सिर्फ वही बच्चों को पढ़ना है, ठीक है। सिर्फ टीचर का रोल है, टीचर को एक्टिव इन्होंने बताया है, जो लर्नर है, जो स्टूडेंट है उसको पैसिव इन्होंने बताया। तो इनका मानना है कि सिर्फ एक पक्षीय ही जो शिक्षा है वो बच्चों को दी जाती है। उसके बाद है व्यवहारिक विषय शामिल इसमें नहीं है। जो बच्चों की रियल लाइफ से रिलेट करके कुछ सब्जेक्ट होते हैं वो नहीं दिए जाते, व्यवहारिक ज्ञान उनको नहीं दिया जाता। जो बच्चों की रियल लाइफ से रिलेट करके जो एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं या जो उनको पढ़ाया जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये कमियाँ बताई थी। और दूसरी एक और बात इन्होंने बताई कि अंग्रेजी शिक्षा माध्यम लागू है, इंग्लिश मीडियम से बच्चों को पढ़ाया जाता है, भले ही बच्चों को समझ में आए या ना आए, ऐसा कुछ भी सिस्टम नहीं है, सिर्फ इंग्लिश मीडियम ही बच्चों को पढ़ाया जाता है, ठीक है। क्योंकि अंग्रेज आए थे, उसके बाद लास्ट में अंग्रेज आए थे, तो अंग्रेज़ों ने क्या किया, अंग्रेजी अपनी थोपी भारत पर कि इन्होंने कहा कि अंग्रेजी में ही सब कुछ पढ़ाया जाएगा बच्चों को। और इनका यही मानना था कि हिंदी यूज़ नहीं होती पढ़ाने में, कोई दूसरी भाषा यूज़ नहीं होती, सिर्फ अंग्रेजी माध्यम से ही बच्चों को पढ़ाया जाता है। इसी वजह से बहुत सारे बच्चे तो स्कूल में ही नहीं जाते हैं, ओके। उसके बाद इन्होंने कहा कि कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या ज़्यादा है, जहाँ पर बच्चे स्कूल में जाते हैं वहाँ पर भीड़ ज़्यादा है, टीचर नहीं है, फैसिलिटीज़ नहीं दी जाती बच्चों को, सिस्टम तरीके से एक सिस्टम ऐसा नहीं है कि बच्चे इतनी क्लास में इतने बच्चे होंगे, इस क्लास में बच्चों के अकॉर्डिंग मतलब उनकी शीट के अकॉर्डिंग बच्चों को पढ़ाया जाए, ऐसी कुछ भी व्यवस्था इन्होंने नहीं देखी। उसके बाद दोषपूर्ण शिक्षण विधियाँ हैं, जो पढ़ाने के जो मेथड्स हैं वो उनमें बहुत सारी कमियाँ इन्होंने देखी कि जो टीचर्स हैं वो स्किल्ड टीचर नहीं है, ट्रेंड टीचर नहीं है, कोई भी टीचर जिसने कुछ थोड़ा सा पढ़ाई पढ़ाई लिखाई की है वही स्कूल में आकर पढ़ा रहा है बच्चों को। तो इन्होंने कहा कि कुछ भी ऐसा सिस्टम नहीं है जो बच्चों को नॉलेज हम दे पाएँ, ठीक है। उसके बाद है पाठ्यक्रम का बोझिल और नीरस होना। जो बच्चों को करिकुलम, जो बच्चों का करिकुलम होता है, जो बच्चों का सिलेबस होता है, जो बच्चों का सब्जेक्ट होता है, वो बिल्कुल भी बच्चों के अकॉर्डिंग नहीं है, बच्चों के लेवल के अकॉर्डिंग नहीं है। बस जो सिलेबस में लिख दिया बच्चों को वही पढ़ना पड़ता है, ना तो उनके हिसाब से सिलेबस दिया गया है और बहुत ही ज़्यादा बोरिंग है और बहुत ज़्यादा बोझिल भी है, ठीक है। तो इन्होंने ये कुछ दोष हैं जो प्रस्तुत किए कि जो माध्यमिक शिक्षा अभी तक पढ़ाई गई है बच्चों को, जो माध्यमिक शिक्षा है उसके अकॉर्डिंग जो बच्चों को शिक्षा प्रोवाइड की जाती है उसमें बहुत सारी कमियां थी, ठीक है। तो ये कुछ कमियां मैंने यहाँ पर लिखी हुई हैं। उसके बाद देखेंगे कि जो माध्यमिक शिक्षा थी उन्होंने पुनर्गठन के लिए क्या-क्या प्रारूप तैयार किए थे, ठीक है, कि जो दोष हैं उनको दूर करने के लिए क्या-क्या सिफारिशें की हैं, क्या हमने प्रारूप तैयार किए हैं, किस तरह से नई एजुकेशन माध्यमिक जो शिक्षा है वो बच्चों को प्रोवाइड की जानी चाहिए। तो ये कुछ प्रारूप तैयार किए गए थे माध्यमिक शिक्षा की तरफ से, ठीक है, जो नया आयोग बनाया गया था। तो इन्होंने कहा कि जो माध्यमिक शिक्षा की अवधि है वो सात वर्ष होनी चाहिए, मतलब जो माध्यमिक शिक्षा है उसका काल होना चाहिए सात वर्ष। इसका प्रारंभिक जो प्राथमिक शिक्षा जिसको जूनियर बेसिक कहा जाता है वो कक्षा पाँच उत्तीर्ण होने के बाद होना चाहिए। मतलब जो पाँच साल है, जो कक्षा पाँच, पाँचवीं कक्षा तक है, उसके बाद का जो काल है उसको कहा इन्होंने माध्यमिक शिक्षा आयोग, सॉरी माध्यमिक शिक्षा। और माध्यमिक शिक्षा कितने साल की होनी चाहिए? सात साल की। तो ये हो गई प्राइमरी एजुकेशन और उसके बाद जो सात साल है उसको इन्होंने कहा है सेकेंडरी एजुकेशन, मतलब माध्यमिक शिक्षा। माध्यमिक शिक्षा की यह अवधि दो भागों में विभाजित इन्होंने की है। ये जो दो, ये जो सात साल है इन्हों, इनको दो भाग में इन्होंने डिवाइड किया है। कैसे? माध्यमिक शिक्षा की यह अवधि दो भागों में विभाजित कर दी। पहली है तीन वर्ष तक जूनियर शिक्षा, उसके बाद है चार वर्ष तक उच्च माध्यमिक शिक्षा। अब ये कैसे है? पांचवी क्लास तक यहाँ पर होगी प्राइमरी, उसके बाद तीन साल तक है जूनियर शिक्षा, मतलब छठी, सातवीं और आठवीं तक होगी जूनियर शिक्षा इनके अकॉर्डिंग, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट चार साल होंगे इसको कहा इन्होंने उच्च माध्यमिक शिक्षा। इसमें कौन-कौन सी क्लासेस आएंगी? नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं, ठीक है।
तो इनके अकॉर्डिंग क्या है, सात साल होनी चाहिए माध्यमिक शिक्षा। तो ये है उच्च माध्यमिक शिक्षा। माध्यमिक शिक्षा का काल इन्होंने जो माध्यमिक शिक्षा रखी है वो रखी है ग्यारहवीं क्लास तक, लेकिन यहाँ पर बात हो रही है उच्च माध्यमिक शिक्षा, वो रखी है इन्होंने बारहवीं क्लास तक, ठीक है। ये तीन क्लियर हो गए और ये चार साल आपके क्लियर हो गए। तो ये काल है इनका सात वर्ष की जो अवधि इन्होंने कही है कि माध्यमिक शिक्षा की अवधि कितनी होनी चाहिए, सात वर्ष होनी चाहिए, और वो होनी चाहिए पाँचवीं कक्षा, पाँचवीं कक्षा पास होने के बाद में, ठीक है। उसके बाद इन्होंने कहा है ग्यारहवीं में बारहवीं कक्षा के इंटरमीडिएट कक्षा को बदलकर ग्यारहवीं कक्षा को हाई स्कूल व बारहवीं कक्षा को विश्वविद्यालय से जोड़ दिया जाना चाहिए। कैसे? इनका कहना है कि जो ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा थी, ग्यारहवीं क्लास अलग होती थी, बारहवीं क्लास अलग होती थी, अलग-अलग पढ़ाया जाता था, लेकिन इनका मानना है कि ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा को एक ही क्लास में जोड़ दिया जाए, बारहवीं क्लास को ग्यारहवीं क्लास में जोड़ दिया जाए और बारहवीं क्लास को जोड़ दिया जाए कॉलेज से। डिग्री बच्चों को दी जानी चाहिए बारहवीं क्लास में। तो बारहवीं ग्यारहवीं तक हो गई क्लासेस स्कूल में प्रोवाइड की जाएगी, लेकिन बारहवीं क्लास किसमें प्रोवाइड की जाएगी, कॉलेजेस में। डिग्री जो दी जाती है, जैसे ट्वेल्थ करने के बाद हम ये जाते हैं ना कॉलेज में, B A, B S C, B com ये सब करते हैं। तो इनका कहना ये था कि ग्यारहवीं क्लास तक हम करेंगे स्कूल की शिक्षा और बारहवीं क्लास जैसे ही स्टार्ट होती है वहाँ तक हम करेंगे कौन सी डिग्री की, मतलब बारहवीं क्लास को इन्होंने जोड़ दिया कॉलेज से। अब यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि यहाँ पर तो इन्होंने बारहवीं क्लास तक रखी हुई है, तो ये उच्च माध्यमिक शिक्षा है, ठीक है, और सात साल इन्होंने इसकी अवधि रखी है, ओके। तो इन्होंने इंटरमीडिएट कर, किया किया है क्लासेस को ग्यारहवीं और बारहवीं को, ओके। उसके बाद इन्होंने कहा कि स्नातक पाठ्यक्रम तीन वर्ष का कर दिया जाना चाहिए। जो डिग्री होती है, जो जैसे B A, B S C, B com होती है ना क्लास में, सॉरी स्कूल क्लास होने के ख़त्म होने के बाद जो कॉलेजेस में पढ़ाई की जाती है, जो स्नातक जो परीक्षाएँ होती हैं, जो स्नातक क्लासेस होती हैं, उनका पाठ्यक्रम तीन वर्ष कर दिया जाना चाहिए। अब जैसे अभी है ना तीन वर्ष यूजी का कोर्सेज होता है तीन साल का, तो इनका कहना यही था कि जो करिकुलम है, जो स्नातक करिकुलम है, जो पाठ्यक्रम है, वो तीन साल का कर दिया जाना चाहिए। माध्यमिक माध्यमिक कॉलेजों से विश्वविद्यालयों में प्रवेश लेने के लिए छात्रों के लिए एक वर्ष का पूर्व विश्वविद्यालय पाठ्यक्रम रखा जाना चाहिए। इनका कहना है कि जैसे ही माध्यमिक कॉलेज ख़त्म होते हैं, जैसे ही बच्चों का कोर्स ख़त्म होता है स्कूल का, उसके बाद अगर कोई बच्चा कॉलेज में, विश्वविद्यालय, यूनिवर्सिटी में अगर कोई बच्चा एडमिशन लेना चाहता है तो उनके लिए एक साल का अलग से कोर्स रखा जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद इनका कहना है कि कक्षा ग्यारहवीं तक पास होने वाले छात्रों को विभिन्न व्यावसायिक व प्राइवेटी संस्थानों में प्रवेश की अनुमति दी जानी चाहिए। अगर कोई बच्चा व्यवसाय से संबंधित शिक्षा प्राप्त करना चाहता है तो वो ग्यारहवीं कक्षा तक बच्चों को प्रोवाइड की जानी चाहिए।
उसके बाद इनका कहना है कि ग्रामीण विद्यालयों में कृषि शिक्षा का भी विशेष प्रबंध होना चाहिए और उद्यान कला, पशु का, पशुपालन, कुटीर उद्योग की शिक्षा भी बच्चों को प्रोवाइड की जानी चाहिए, उनका भी प्रबंध किया जाना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो ग्रामीण क्षेत्रों से आते हैं और ग्रामीण क्षेत्रों से जो उनकी रियल लाइफ से रिलेट करके व्यवसाय हैं उसकी शिक्षा भी बच्चों को दी जानी चाहिए। पशुपालन कैसे करना है, कृषि कैसे करनी है और जो छोटे छोटे उद्योग हैं उनको कैसे बढ़ावा देना है, कैसे उनको संभालना है, इस तरह की शिक्षा भी बच्चों को दी जानी चाहिए, ठीक है। उसके बाद इन्होंने बात की है कि पर्याप्त संख्या में पॉलिटेक्निक और टेक्निकल विद्यालयों की भी स्थापना की जानी चाहिए ताकि जो बच्चे टेक्निक लाइन में जाना चाहते हैं उनके लिए भी एक अच्छा जो साधन, जो प्लेटफॉर्म है वो एजुकेशन स्कूल में प्रोवाइड की जाए। उसके बाद इनका कहना है कि माध्यमिक स्तर पर कुछ विशेष आवासीय स्कूल भी खोले जाएँ जिनमें बच्चों को दोपहर का भोजन दिया जाना चाहिए। मतलब इन्होंने सिफारिश की कि बच्चों को mid day meal class school में प्रोवाइड किया जाना चाहिए ताकि बच्चे स्कूल छोड़कर ना जाएँ, ठीक है। ये सिफारिश उन्होंने जो माध्यमिक शिक्षा आयोग है, मिड डे मील की सिफारिश माध्यमिक शिक्षा आयोग में हो चुकी थी। उसके बाद इनका, इनकी एक और सिफारिश थी कि योग्य छात्रों को छात्रवृत्तियाँ भी दी जानी चाहिए, स्कॉलरशिप दी जानी चाहिए बच्चों को, डिग्रीज मतलब इनाम बच्चों को दिए जाने चाहिए। जो बच्चे अपनी पढ़ाई में अच्छे हैं, जो योग्य छात्र हैं, उनको स्कॉलरशिप भी दी जानी चाहिए। उसके बाद इनका, इनकी एक और सिफारिश थी कि नेत्रहीन व मूक बधिर व्यक्तियों की शिक्षा के लिए भी विद्यालयों का प्रबंध होना चाहिए। मतलब जो बच्चे देख नहीं सकते, जो बच्चे बोल नहीं सकते, उनके लिए भी शिक्षा, एक शिक्षा दी जानी चाहिए विद्यालयों में, अलग से विद्यालय इनके लिए भी होने चाहिए। उसके बाद बात की इन्होंने कि सरकार द्वारा उद्योगों पर उद्योग शिक्षा कर लगाकर इससे प्राप्त धन टेक्निकल शिक्षा विस्तार पर व्यय किया, व्यय करना चाहिए और सरकार को ये लागू करना चाहिए कि जितने भी उद्योग हैं उन पर शिक्षा कर लगाकर और जो कर वहाँ से मिलता है, जो टैक्स वहाँ से मिलता है, उनको कहाँ पर यूज़ करेगी, टेक्निकल शिक्षा विस्तार में। उसके बाद इन्होंने बात की है कि बालक बालिकाओं की शिक्षा में विशेष अंतर की आवश्यकता न होने पर भी बालिकाओं के लिए गृह विज्ञान के अध्ययन की समुचित व्यवस्था आवश्यक रूप से होनी चाहिए। मतलब इन्होंने लड़कियों के लिए ये बात की है कि जो होम साइंस सब्जेक्ट है वो लड़कियों के लिए ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि आप बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं बीएड में भी जिन्होंने होम साइंस लिया होगा। तो आप ये देखिए सिफारिश कहाँ से स्टार्ट हुई थी, माध्यमिक शिक्षा आयोग से जो गठन किया गया था आयोग का, जो मुदलियार आयोग थी और जो होम साइंस जो सब्जेक्ट है यहाँ से सिफारिश ऑलरेडी हो चुकी थी। अब ये शिक्षा जो इन्होंने माध्यमिक शिक्षा के लिए मांगी है, ये कहाँ पर जाकर कंप्लीट होगी, कहाँ पर इनकी सिफारिशें कंप्लीट की जाएंगी, कहाँ पर इनकी सिफारिशों को लागू किया जाएगा पूर्ण रूप से, वो आगे हम डिस्कस करेंगे। तो माध्यमिक शिक्षा स्तर पर ही इन्होंने कहा था कि जो माध्यमिक स्तर है वहाँ पर ही होम साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए लड़कियों के लिए, ताकि आगे चलकर वो अपने जीवन में अच्छे से सर्वाइव कर सकें। उसके बाद इन्होंने सुझाव दिए भाषाओं को लेकर, जो भाषाएं हैं उसके अध्ययन के लिए भी इन्होंने सुझाव दिए, और वो कौन-कौन से थे। इन्होंने कहा कि भाषाओं को पढ़ाने के लिए पांच भिन्न भाषा समूह पर विचार करना चाहिए। सबसे पहले तो मातृभाषा, दूसरी है प्रादेशिक भाषा यदि वह मातृभाषा नहीं है तो। नेक्स्ट इन्होंने बात की है संघीय भाषा को लेकर, शास्त्रीय भाषा जैसे संस्कृत, अरबी, फारसी या फिर लैटिन, कोई भी संस्कृत भाषा इनकी हो सकती है। और उसके बाद इन्होंने कहा कि अंग्रेजी अंतर्राष्ट्रीय भाषा भी ज़रूर होनी चाहिए। तो इनमें से कोई भी पांच ऐसी भाषा जो बच्चों के लिए ज़रूर लागू होनी चाहिए माध्यमिक स्तर पर, ठीक है। माध्यमिक स्तर पर शिक्षण का जो माध्यम है वो मातृभाषा या फिर प्रादेशिक भाषा होनी चाहिए, और जिससे बच्चे आसानी से अपने जो विषय है उनको सीख सकें और जो भी उनको पढ़ाया जाता है, जो उनका करिकुलम है, जो उनका पाठ्यक्रम है, उसको बहुत जल्द आसानी से बच्चे सीख सकें। उसके बाद इन्होंने कहा कि विद्यालय पाठ्यक्रम में हिंदी अनिवार्य विषय होना चाहिए, क्योंकि यह केंद्र सरकार की भाषा है। हमारे भारत में जो कामकाज होता है, जो केंद्रीय भाषा की जो सर, केंद्रीय सरकार की जो भाषा होती है वो हिंदी है। ऑफिशियल जो कामकाज होता है वो हिंदी में होता है, इसलिए इन्होंने जोर दिया कि हिंदी अनिवार्य विषय के रूप में ज़रूर बच्चों को पढ़ाया जाना चाहिए। उसके बाद इन्होंने साथ साथ बात की कि पाठ्यक्रम में संस्कृत को भी उचित स्थान देने देना चाहिए, इस पर भी इन्होंने चर्चा की। उसके बाद इन्होंने कहा कि माध्यमिक स्तर पर अंग्रेजी एक अनिवार्य विषय बना रहना चाहिए, क्योंकि यह राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की भाषा है। अब इन्होंने बात की अनिवार्य भाषा को लेकर हिंदी और इंग्लिश को लेकर, जो भी जो कि आज भी बिल्कुल हमारे सिलेबस में कंपलसरी सब्जेक्ट हमारा माना जाता है, हिंदी और इंग्लिश ज़रूर होता है हमारी हमारी एजुकेशन में, ठीक है। तो इन्होंने बात की थी माध्यमिक शिक्षा को लेकर कि हिंदी और इंग्लिश अनिवार्य शिक्षा ज़रूर होनी चाहिए, ठीक है। तो ये थी भाषा को लेकर सुझाव इनके। उसके बाद हम बात करेंगे पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए बच्चों के लिए। तो पाठ्यक्रम दो तरह से होना चाहिए, मिडल या फिर जूनियर हाई स्कूल के विषय के लिए और उच्च या फिर उच्चतर माध्यमिक स्तर पर कौन-कौन से विषय बच्चों के लिए होने चाहिए। तो जो मिडल या फिर जूनियर हाई स्कूल है उनके लिए भाषाएं होनी चाहिए, सामाजिक विज्ञान, ये सब्जेक्ट मैं बता रही हूँ कि कौन-कौन से सब्जेक्ट बच्चों को पढ़ाए जाने चाहिए, सामान्य विज्ञान, गणित, कला, संगीत, शिल्प और शारीरिक शिक्षा बच्चों को प्रोवाइड की जानी चाहिए। कब? जूनियर हाई स्कूल तक। जूनियर हाई स्कूल में कौन-कौन सी क्लासेस आती थी? छठी, सातवीं और आठवीं। उसके बाद जो उच्च या फिर उच्चतर माध्यमिक स्तर पर कौन-कौन से विषय होने चाहिए, एक तो भाषाएं, लैंग्वेज होनी चाहिए, मतलब हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, जो भी जो लैंग्वेज है। उसके बाद इन्होंने बात की सामान्य विज्ञान, सामाजिक अध्ययन और हस्तशिल्प के बारे में। और उसके बाद जो अन्य विषय हैं, जो ऑप्शनल विषय हो सकते हैं हमारे, उनमें कौन-कौन से विषय शामिल होंगे? मानव विज्ञान, विज्ञान, प्राविधि, वाणिज्य, कृषि विज्ञान, ललित कलाएँ और गृह विज्ञान, होम साइंस, कॉमर्स और एग्रीकल्चर साइंस होनी चाहिए बच्चों के लिए, साइंस होनी चाहिए। तो बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट हैं जो बच्चों के लिए प्रोवाइड की जाने चाहिए। अगर कोई बच्चा ग्रामीण क्षेत्र से है तो वो कृषि विज्ञान ले सकता है, ललित कलाएँ ललित कलाएँ जो होती है वो ले सकता है, गृह विज्ञान ले सकता है और लड़कियों के लिए होम साइंस सब्जेक्ट की इन्होंने डिमांड की। ये सिर्फ सिफारिशें ही, सुझाव हैं, लागू किया गया है या नहीं किया गया वो बाद बाद की बात है, लेकिन अभी जो सुझाव दिए हैं आयोग ने वो डिस्कस कर रहे हैं हम, ठीक है। उसके बाद इन्होंने परीक्षाओं को लेकर भी सुझाव दिए और वो क्या-क्या थे। छात्रों को सर्वांगीण प्रगति व उपलब्धियों को जानने हेतु समय-समय पर उनके द्वारा किए गए कार्यों के अभिलेखों का भी मूल्यांकन किया जाना चाहिए। इनका कहना है कि सिर्फ एग्जामिनेशन के अकॉर्डिंग ही बच्चों का मूल्यांकन नहीं होना चाहिए, बल्कि जो बच्चों ने काम किए हैं पूरा साल, जो उन्होंने उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं उनके हिसाब से भी बच्चों का मूल्यांकन होना चाहिए। और उसके बाद इन्होंने कहा कि अंतिम मूल्यांकन में आंतरिक परीक्षाओं और विद्यालय अभिलेखों को भी महत्व देना चाहिए। लास्ट में जो एग्ज़ाम होते हैं उनको भी महत्व देना चाहिए और जो बीच-बीच में जो बच्चों के असाइनमेंट होते हैं या फिर बच्चों के जो टेस्ट लिए जाते हैं उनको भी शामिल किया जाना चाहिए। अब बात आती है कि अध्यापकों की नियुक्ति और सेवाओं को लेकर इन्होंने क्या-क्या सिफारिशें की हैं। इनका मानना है कि सभी प्रकार के जो विद्यालय हैं उनमें अध्यापकों के चयन के लिए एक ही तरह की पद्धति अपनाई जानी चाहिए। या तो टीचर्स को डायरेक्ट हम डायरेक्ट स्कूल में ज्वाइन करवा दें या फिर कोई टेस्ट ऐसा लगा दें कि इस टेस्ट को ही आप क्लियर करने के बाद स्कूल में पढ़ा सकते हो। तो सभी टीचर्स के लिए एक पद्धति होनी चाहिए। ये नहीं है कि कोई भी टीचर आया और स्कूल में पढ़ाना उसने, उसने स्टार्ट कर दिया। तो सभी टीचर्स के लिए एक पद्धति होनी चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग एक टीचर स्कूल में पढ़ा सकता है बच्चों को। उसके बाद इन्होंने बात की है कि समान योग्यता व समान काम करने वाले अध्यापकों के लिए समान वेतन भी मिलना चाहिए। ओके, उसके बाद इन्होंने बात की कि शिक्षकों की प्राइवेट ट्यूशन की प्रथा समाप्त कर दी जानी चाहिए। इन्होंने सिफारिश की कि जो टीचर गवर्नमेंट टीचर है वो प्राइवेट ट्यूशन बच्चों को नहीं पढ़ा सकता। जो अभी भी बिल्कुल लागू है ये बात कि जो गवर्नमेंट टीचर होता है वो ट्यूशन नहीं ले सकता, किसी इंस्टीट्यूट में नहीं पढ़ा सकता। तो इन्होंने सिफारिश की थी। अब ये सिफारिशें कहाँ पर जाकर लागू हुई, कितनी सिफारिशें इनकी मानी गई, ये भी हम देखेंगे आगे। उसके बाद कुछ टीचर्स के लिए और भी फैसिलिटीज़ की इन्होंने बात की कि जो टीचर हैं और उनके जो बच्चे हैं उनके लिए मुफ्त चिकित्सा की सुविधा भी प्रदान की जाए। मतलब बच्चों के लिए मेडिकल जो फैसिलिटी है वो फ्री में प्रोवाइड की जानी चाहिए टीचर्स को, और जो टीचर्स हैं उनकी पेंशन, प्राइवेट फंड और बीमा, ये सब हर राज्य में लागू किए जाने चाहिए। और उनके जो अवकाश है उसमें भी कुछ रिलैक्सेशन दी जानी चाहिए। साठ वर्ष की आयु कर दी जानी चाहिए टीचर्स के लिए। मतलब बहुत सारी ऐसी डिमांड थी इनकी टीचर्स को लेकर कि बहुत सारी फैसिलिटीज़ टीचर के लिए प्रोवाइड की जानी चाहिए। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं प्रशासन एवं वित्त सुविधा सुझाव। प्रशासन को लेकर इनके क्या-क्या सुझाव थे, तो इनका कहना है कि केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड की तरह ही प्रांत में प्रांतीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड की स्थापना की जाए। इनका कहना है कि जैसे केंद्र में शिक्षा सलाहकार बोर्ड होता है, उसी तरह से प्रांतों में भी प्रांतीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड होना चाहिए, जो समय-समय पर प्रांतीय शिक्षा की व्यवस्था के संदर्भ, संदर्भ में संबंध में अपने सुझाव दे सके कि कौन सी फैसिलिटीज़ बच्चों के लिए सही है, क्या उसमें चेंजेस लेकर आने चाहिए। इस तरह से एक बोर्ड को सुझाव अपने पेश करें। उसके बाद बात करेंगे, इनका कहना है कि जिन प्रांतों में अभी तक माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का गठन नहीं किया गया है उनमें प्रांतीय शिक्षा बोर्ड का गठन किया जाना चाहिए। ओके, उसके बाद इनका मानना है कि शिक्षा निर्देशक का कार्य शिक्षा मंत्री को शिक्षा के संबंध में सलाह देना चाहिए। जो शिक्षा निर्देशक है, प्रांतीय शिक्षा निर्देशक है, उनका काम क्या है कि शिक्षा मंत्री को शिक्षा के संदर्भ में बहुत सारे अपने सुझाव देने चाहिए शिक्षा को लेकर। और भी फैसिलिटीज़ की इन्होंने बात की है कि जो माध्यमिक शिक्षा, जो माध्यमिक शिक्षा है वो कृषि शिक्षा के लिए किस तरह से फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करा सकती है ग्रामीण क्षेत्र के बच्चों के लिए। इनका मानना है कि जो भी ग्रामीण क्षेत्र से बच्चे हैं उनके लिए ऐसे अवसर प्रदान किए जाए, ऐसे सब्जेक्ट बच्चों के लिए बनाए जाएँ ताकि बच्चे अपने सब्जेक्ट को सिलेक्ट करें अपने अकॉर्डिंग। ये नहीं है कि बच्चों को थोप दिए जाएँ कि आपको ये सब्जेक्ट पढ़ना ही है, आपका भले इसमें इंटरेस्ट हो या ना हो। तो इनका एक और मोटिव निकल कर आया था कि ग्रामीण क्षेत्रों के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ग्रामीण क्षेत्र में जितने भी उनसे रियल लाइफ से रिलेट करके सब्जेक्ट हैं वो बच्चों को पढ़ाए जाएँ ताकि बच्चे आगे जाकर अपने जो व्यवसाय हैं उनको कंप्लीट कर सके। और जो टेक्निकल एजुकेशन है इसकी भी इन्होंने बात की कि बड़े-बड़े जो नगर हैं वहाँ पर जो टेक्निकल संस्थाएँ हैं वो स्थापित की जाएँ ताकि जो बच्चे इंटरेस्ट हैं टेक्निकल लाइन में जाने के लिए वो बच्चे अपनी टेक्निकल लाइन में जाएँ और अपनी एजुकेशन बेहतर बनाएँ। ठीक है, तो जो भी सिफारिशें थी, जो भी मुदलियार शिक्षा आयोग ने अपनी सिफारिशें रखी, तो उन सिफारिशों में से बहुत सारी सिफारिशें ऐसी थी जो नेगलेक्ट कर दी गई कि आपने जो भी सिफारिशें रखी हैं वो हम पूरी नहीं कर सकते, और बहुत सारी सिफारिशें ऐसी थी जो मान ली गई कि आपने जो भी कहा है वो ठीक है, जो भी आप एजुकेशन को लेकर बता रहे हो कि व्यवहारिक भाषा बच्चों को दी जानी चाहिए, शिक्षा में सुधार होना चाहिए, शिक्षा की जो भाषा है वो मातृभाषा होनी चाहिए, बच्चों के चरित्र निर्माण हो होना चाहिए, उनका अनुशासन पर बल होना चाहिए और बहुत सारी ऐसी प्रणाली हैं जो मान ली गई शिक्षा आयोग के द्वारा। तो बहुत सारी ऐसी सिफारिशें थी जो इनकी नेगलेक्ट कर दी गई कि भाई आपने जो कहा है कि माध्यमिक शिक्षा और उच्च माध्यमिक शिक्षा इस इस क्लास तक होनी चाहिए, ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा को एक ही कक्षा में कर दिया जाना चाहिए। तो बहुत सारी सिफारिशें इनकी रिजेक्ट कर दी गई और आगे जो भी इनकी आयोग में कमी रही थी उनको पूरा करने के लिए दोबारा से एक आयोग गठित किया गया जिसको कोठारी कमीशन कहा जाता है। उनके क्या क्या सुझाव थे इस कमीशन को लेकर या फिर इस शिक्षा नीति को लेकर, वो हम बात करेंगे कोठारी आयोग में। और आज के लिए था बस इतना ही। आज जो हमने मुदलियार शिक्षा आयोग पढ़ा है उसके बारे में आपकी क्या राय है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आपको जो मुदलियार आयोग शिक्षा आयोग है वो कितना समझ में आया है। अगर एक बार से आपको समझ में नहीं आता तो वीडियो दोबारा देखिएगा और ये देखिए कि जो माध्यमिक शिक्षा थी वो पहले कैसी थी और उसके बाद क्या-क्या चेंजेस लेकर आने की इन्होंने बात की है और पहले जो जो माध्यमिक शिक्षा थी उसमें क्या-क्या जो कमियां रह गई थी, जो दोष थी, उनको दूर करने के लिए ये आयोग निर्माण किया गया, इस आयोग का गठन किया गया, ठीक है। तभी जाकर आपकी जो अन्य शिक्षा नीति हैं, जो आयोग बनाए गए हैं वो आपके क्लियर होंगे, ठीक है। तो इस जो पीछे जो माध्यमिक शिक्षा थी उसमें कमी रहनी रही थी उसको दूर करने के लिए माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन किया गया, मुदलियार शिक्षा आयोग। और मुदलियार शिक्षा आयोग की जो भी सिफारिशें मानी गई थी और फिर भी उसके बाद भी जो जो शिक्षा आयोग में कमियां रह गई थी उनको दूर करने के लिए दोबारा से एक आयोग गठन किया गया जिसको कोठारी आयोग कहा जाता है। उसका क्या-क्या निर्माण है, उन्होंने क्या-क्या सुझाव दिए हैं शिक्षा नीति को लेकर, वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए तो बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए घर पर रहे, सुरक्षित रहे और अपने तैयारी अच्छे से रखें। Thank you.